देश में चल रही मौजूदा स्थिति को देखते हुए 17 मई तक देश में लॉकडाउन जारी किया गया था और इसी के चलते आज राष्ट्र के नाम संबोधन प्रधानमंत्री ने दिया और प्रधानमंत्री ने इसमें गरीबों और मजदूरों और लघु कुटीर उद्योगों के लिए आर्थिक पैकेज का ऐलान किया। वहीं प्रधानमंत्री मोदी ने लॉकडाउन फोर की घोषणा कर दी है और ये कहा है कि लॉकडाउन फोर से जुड़ी जानकारी सरकार द्वारा 18 मई के पहले दे दी जाएगी। pm modi ने यह भी कहा कि मैं आशा करता हूं कि नियमों का पालन करते हुए हम कोरोना से लड़ेंगे और आगे बढ़ेंगे। मोदी जी ने अपने उद्बोधन में ये भी कहा कि जो हमारे वश में है, जो हमारे नियंत्रण में है, वही सुख है। आत्मनिर्भरता हमें सुख और संतोष देने के साथ साथ सशक्त भी करती है। 21वीं सदी भारत की बने ये बहुत ज़रूरी है और 21वीं सदी को भारत की सदी बनाने का महत्व आत्मनिर्भर भारत के प्रति पूरा होगा और 130 करोड़ देशवासियों की प्राण शक्ति इसे पूरा करेगी। आत्मनिर्भर भारत का ये युग हम भारतवासियों के लिए नूतन रण भी होगा, नूतन प्रण भी होगा। नई संकल्प शक्ति को लेकर हम आगे बढ़ेंगे और जब आचार विचार कर्तव्य भाव से सराबोर होकर कर्मठता की पराकाष्ठा ही कौशल्य की पूंजी हो, वो आत्मनिर्भर भारत को बनने से कौन रोक सकता है। हम भारत को आत्मनिर्भर बना सकते हैं, हम भारत को आत्मनिर्भर भारत बनाकर रहेंगे। इस संकल्प के साथ, इस विश्वास के साथ pm modi ने नागरिकों को शुभकामनाएं दी और कहा कि आप अपने स्वास्थ्य का, अपने परिवार का और अपने करीबियों का ध्यान रखें। आपको एक बार फिर बता दें कि pm modi ने अपने उद्बोधन में लॉकडाउन फोर की घोषणा कर दी है, जिसकी तारीखों का ऐलान अभी नहीं किया गया है। pm modi ने अपने उद्बोधन में कहा कि 18 मई से पहले सभी राज्यों की सरकारों द्वारा लॉकडाउन के बारे में जानकारी दे दी जाएगी। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.